नमस्कार, आप देख रहे हैं महुआ खबर, मैं हूं आपके साथ काजल ठाकुर। देश भर में जो खुशी का माहौल आपने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के समय देखा, जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को की गई थी, उसका इंतजार महीनों से किया जा रहा था और पूरे देश भर में उसको लेकर खुशी की लहर थी। जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा हुई थी उस दिन एक तरफ तो अयोध्या में कार्यक्रम हुआ था, अयोध्या में जश्न मनाया जा रहा था, अयोध्या में श्री राम का स्वागत किया जा रहा था, जय श्री राम के जयकारे लगाए जा रहे थे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ देश भर में दिवाली मनाई गई थी। देश भर में मंदिरों में भजन कीर्तन का आयोजन किया गया था और सभी ने अपने अपने घरों में दिए जलाए थे। यानी वही त्रेता युग वाली दिवाली को याद किया गया था, जैसे कि चौदह बरस के बाद भगवान श्री राम जब लौटे थे अयोध्या तो उनका स्वागत किया गया था, पूरी अयोध्या को दिए जलाकर जगमग कर दिया था। वैसे ही अब जब 500 बरस के बाद भगवान Ramlala को मंदिर में विराजमान किया गया तो वैसी ही खुशी और वैसी ही आस्था इस बार देखने को मिली। जगह-जगह यात्राएं निकाली गई, लोग पैदल चलकर अयोध्या तक पहुंचे ताकि वहां पर पहुंचकर Ramlala के दर्शन कर सकें। आपने देखा होगा किस तरीके से अलग-अलग राज्यों से घी आया था, इत्र आया था, फूल आ रहे थे, Ramlala के वस्त्र बनाए गए थे, उनको सजाने के लिए ज्वेलरी आई थी। यानी आस्था का जो सैलाब जो देखने को मिला था वो सैलाब सिर्फ प्राण प्रतिष्ठा के दिन खत्म नहीं हुआ, बल्कि अब तक लगातार चला आ रहा है। अब तक देश भर में वो प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के बाद देश भर में वो भक्ति दिखाई दे रही है और ठीक वैसा ही कार्यक्रम उसी कड़ी में बिहार के भोजपुर जिले में भी आयोजित किया गया। यहाँ पर अगिआंव के लहरपा गांव में एक पांच दिवसीय हनुमान मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया गया और ये जो कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया कलश यात्रा यानी जलभरी यात्रा के साथ में किया गया। बेहद खूबसूरत जब ये यात्रा हुई, इसकी शुरुआत हुई तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग माथे पर तिलक लगाकर और चुनरी बांधकर सिर पर कलश रख के कैसे यात्रा में जय श्री राम के, जय हनुमान के जयकारे लगाते हुए आपको नजर आ रहे होंगे। देखिए, पहले तो ये महिलाएं और पुरुष जाते हैं, जल में खड़े होते हैं, वहां पर पूजन करते हैं, जयकारे लगाते हैं। उसके बाद कलश में जल भर के जब वहां से यात्रा निकलती है जयकारों के साथ, वो आप तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कितनी आस्था इस जल भरी यानी कलश यात्रा में देखने को मिल रही है। ये भव्य कार्यक्रम, और आपको ये भी बता दें कि ये काशीवासी परम पूज्य श्री गुप्तेश्वर तिवारी जी महाराज के सानिध्य में यात्रा निकाली गई।
माथे पर तिलक लगाकर और सिर पर कलश रखकर कैसे यहाँ से महिलाएं और पुरुष चलते हुए आपको नजर आ रहे हैं। आपको ये भी बता दें कि यज्ञ स्थल लहरपा गांव से रत्नाढ़ बनास नदी ये लोग पहुंचे। तो 17 फरवरी को पंचांग पूजन, मंडप प्रवेश, जलाधिवास का कार्यक्रम यहां पर आयोजित हुआ और 18 फरवरी को देव महास्नान सैयादिवास कार्यक्रम होने वाला है। उसके बाद 19 फरवरी को मंडप पूजा प्राण प्रतिष्ठा यहां पर होगी और उसके बाद 20 फरवरी को हवन, पूर्ण आहुति और भोज का आयोजन यहां पर किया जाएगा। तो भव्य इस जल यात्रा का आयोजन किया गया, कलश यात्रा का आयोजन किया गया। वो आप तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से आस्था का सैलाब, ये राम भक्त, ये हनुमान भक्त यहाँ पर नजर आ रहे हैं और पांच दिवसीय कार्यक्रम को लेकर यहाँ आस्था का सैलाब उमड़ता हुआ इस कलश यात्रा में नजर आया। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके बताइएगा, साथ ही लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। धन्यवाद।